नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। हरियाणा में इन दिनों साइबर ठगों के मैसेज के कारण बिजली विभाग में हड़कंप सा मच गया है। ठग राज्य में बिजली उपभोक्ताओं को बिजली काटने, बिल जमा करो जैसे फेक मैसेज भेज रहे हैं। इन्हें क्लिक करते ही उपभोक्ताओं के पैसे कट रहे हैं। ऐसे कई मामले सामने आने के बाद विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। सूबे के ऊर्जा मंत्री चौधरी रणजीत सिंह ने प्रदेश के सभी बिजली उपभोक्ताओं से अपील कर डाली है कि वे ठगों से सतर्क रहें, क्योंकि आजकल फेक संदेश के माध्यम से उपभोक्ता के साथ साइबर फ्रॉड होने की जानकारी मिल रही है। ऊर्जा मंत्री ने बताया कि बिजली निगम की ओर से उपभोक्ताओं को सतर्क करने के लिए विशेष अभियान चलाया गया है। इस अभियान द्वारा लोगों को जागरूक किया जा रहा है। बिजली उपभोक्ता को बताया जा रहा है कि किस तरह से साइबर ठग उन्हें अपना शिकार बना रहे हैं। साइबर ठग मोबाइल पर मैसेज भेजकर बताते हैं कि आपका बिजली का बिल बकाया है, इस एवज में आपका कनेक्शन काट दिया जाएगा। मैसेज के बाद में एक नंबर भेजा जा रहा है और उस पर बात करने की सलाह दी जा रही है। काफी उपभोक्ता मैसेज में दिए गए नंबर पर कॉल कर कर पूछते हैं कि ऐसा क्यों होगा, तो बात करने पर ठगी का पता चलता है। निगम नहीं भेजता ऐसे मैसेज, ये साफ तौर पर क्लियर है। कोई भी मैसेज अगर इस तरीके का आता है तो वो निगम की ओर से नहीं है। ये ऊर्जा मंत्री ने साफ तौर पर बता दिया है। उन्होंने कहा निगम इस तरह का कोई भी मैसेज उपभोक्ता को नहीं भेजता और ना ही किसी उपभोक्ता को बिजली कनेक्शन काटने की चेतावनी देता है, ना ही किसी भी नंबर पर संपर्क करने को कहता है। उन्होंने कहा यदि किसी बिजली उपभोक्ता का बिल बकाया है और उसे इस पर इस प्रकार का संदेश प्राप्त होता है तो वे सतर्कता बरतें। बिजली काटने के अनजान ऐप फर्जी मैसेज के लिंक को क्लिक कतई ना करें। अपनी बैंक का डिटेल, ओटीपी आदि किसी भी के साथ शेयर ना करें। स्वयं सतर्क रहें और अपने संपर्क में आने वालों को भी जागरूक करें। वहीं उपभोक्ता अपने बिल को ऑनलाइन भी देख सकते हैं और इस तरीके के फ्रॉड से बच सकते हैं। आपको बता दें, ऑनलाइन भुगतान के लिए बिजली वितरण निगम की वेबसाइट का आप उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि किसी उपभोक्ता को अपने बिजली बिल को लेकर कोई भी संशय है तो वे अपने नजदीकी बिजली कार्यालय या बिजली विभाग के टोल फ्री नंबर अठारह जीरो जीरो अठारह जीरो चार तीन तीन चार पर संपर्क कर सकता है। साथ ही फ्रॉड होने पर cyber crime helpline number one nine three zero पर जाकर शिकायत दर्ज कर सकता है। ऐसी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें इंडिया न्यूज। धन्यवाद।